जो अपने पति की नहीं हुई वो सचिन की हो जाएगी। जो चार बच्चे होने के बावजूद भी मोहब्बत की भूखी, पता नहीं कौन सी इसकी प्यास है जो बुझने को तैयार नहीं है, फिर भारत आ गई और कह रही है कि मुझे मोहब्बत नहीं मिली, तो वो लगता है सचिन की हो जाएगी। सचिन भी यहाँ पर मेरे ख्याल से हैंडीकैप था, नपुंसक था, उसको यहाँ की कोई लड़की मिल नहीं रही थी। इतने बड़े भक्त जो तुम तालियां बजा रहे हो, पड़ोसी देश की मिली, अपनी बहू बेटी क्यों नहीं देती तुमने सचिन को? उसके लिए भी तुम्हें मुल्लाओं की जरूरत। हस्बैंड है गुलाम बलोच, उसने इसको पैसे भेजे कि मकान खरीद ले, उससे इसने मकान खरीदा, जिसको बेच के अभी सचिन नामी आशना के साथ यहाँ पर हिंदुस्तान भाग कर आ गई। तो ये तुझे मुल्क से मोहब्बत नहीं, तुझे बच्चों से मोहब्बत नहीं, तुझे पति से मोहब्बत नहीं, तू सचिन से मोहब्बत कर लेगी? जो अपने पति की नहीं हुई, जो अपने मुल्क की नहीं हुई, जो अपनी मोहब्बत की नहीं हुई, जो अपने बच्चों की नहीं हुई, जो अपने मैके की, अपने ददियाल की, अपने पड़ोस की नहीं हुई, वो भारत में सचिन की हो जाएगी? नहीं, वो तो अपने साथ चार दामाद लेकर आई है। वक्त जो खुश हो रहे हैं कि हमने घर वापसी कर लिया। अरे बावलो, तुमने तो चार दामाद से, अब जब उसके बच्चे बड़े होंगे तो दामाद भी तो बनेंगे ना तुम्हारे, तुम्हारी बेटियां उसके संग आए। ये जो बड़ा पॉपुलर हो रहा है कि सीमा हैदर जो पाकिस्तान की बेटी हैं और भारत की बहू बन गई हैं और भाग कर आई हैं भगोड़ी, तो इसमें लोग बड़े खुश हो रहे हैं। मोदी जी का डंका बज रहा है, लोग कह रहे हैं कि देखो हमने घर वापसी करा ली और देखो हमने जो है मतलब हिंदुस्तान की लड़कियों को तो हम घर वापस लाएंगे लाएंगे, हम पाकिस्तान की लड़कियों को भी वापस लेकर आएंगे। सवाल ये नहीं उठता कि सीमा हैदर भारत आई, सवाल ये भी नहीं उठता कि सीमा हैदर ने सचिन नाम के आदमी से शादी करी। सवाल ये उठता है सीमा हैदर जो खुद को ये कहती है कि मैं पाँचवीं पास हूँ, सीमा हैदर जो एक बहुत गरीब परिवार से आती है, सीमा हैदर जो एक गांव की रहने वाली है, वो किस तरह हिंदुस्तान आ जाती है और हिंदुस्तान की तमाम इंटेलिजेंसी, सीबीआई और हमारा जो गृह मंत्रालय वो कहाँ सोया हुआ होता है। मतलब एक गाँव की लड़की, अरे मैं तो कहती हूँ काबिल आदमी को तो छोड़ो, एक गाँव की अनपढ़ निपट गवार पाकिस्तान से हिंदुस्तान आ जाती है और 50 दिन से वो भारत में रह रही होती है, लेकिन हमारे मंत्रालय पे, संत्रालय पे और मोदी जी के डंके पे कोई फर्क नहीं पड़ता। वो जब एक्सपोज होती है तो यहाँ पर सवाल तो ये उठना चाहिए था, ये आई कैसी? उसके बाद उल्टा सवाल, उल्टा खुशियां मनाई जा रही हैं कि देखो पाकिस्तान की सीमा हैदर को हमने ना घर वापसी करा दी। तो यहाँ तो मुझे नहीं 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 नहीं, अरे जय, आप जय श्री राम, आप नहीं नहीं, वो तो आतंकवादी है, तो भगवा आतंकवादी है, तो खुश होंगे।
लोग जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं उनके घरों के पास जाकर के, जो हिंदू संगठन के लोग हैं वो मिल रहे हैं, तालियां पीट रहे हैं।
सवाल तो ये भी उठता है कि यहाँ तक कहा जा रहा है कि सीमा हैदर के पास तीन पासपोर्ट हैं। सीमा हैदर जो नील बटा सन्नाटा है, एजुकेशन उसके कुछ पास नहीं है, वो कैसे पाकिस्तान से अपना मकान बेच के बाया दुबई, बाया इधर नेपाल होती हुई भारत आई, यानी कोई ना कोई तो उसके पीछे था। तो मुझे सीमा हैदर के अंदर जो है वो एक, आप ये कहिए कि जासूस नजर आता है। और हिंदुस्तान के जितने भी पाकिस्तान की जासूसी करते पकड़े गए, या तो वो चतुर्वेदी होते हैं, चाहे चतुर्वेदी होते हैं, चाहे शर्मा होते हैं, अभी भी पकड़ा गया। तो ये पाकिस्तान की जासूस है, क्योंकि जितने पत्रकारों ने उससे कहा कि सीमा जी आप कलमा सुनाइए, तो वो कलमा नहीं सुना पाई। उन्होंने कहा सीमा जी को सूरत सुनाइए, वो सूरत नहीं सुना पाई। एक गांव की बाई बर्थ मुसलमान लड़की जो अब हिंदू, ये जुम्मा जुम्मा आठ दिन पहले, वो इतनी जल्दी भूल गई, कलमा भूल गई, सूरतें भूल गई, नमाज भूल गई, रोजा भूल गई, मैं मान ही नहीं सकती।
तो क्या क्या कहना चाहते जो सीमा है वो हिंदू है, पाकिस्तानी हिंदू है।
देखिए, वो पाकिस्तानी हिंदू है जो हिंदुस्तान लाकर दिखाया गया कि देखो पाकिस्तान में हिंदू लड़कियां तो परेशान नहीं हैं, पाकिस्तान की मुसलमान बेटियां भी परेशान हैं, जिनको हिंदुस्तान के सचिन, जो अपना को सचिन तेंदुलकर बन के पारी पे पारी खेल रहे हैं, वो लेकर आए। तो ये सब ड्रामा है, यहाँ पर मुझे ड्रामेबाजी नजर आती है। और जिस तरह लोग डंका डंका करें कि डंका बज गया, इसमें मोदी जी ने क्या करा? यहाँ तो मोदी जी की साख खराब हुई, यहाँ तो हमारी पूरी दुनिया में लंका लग गई कि देखो भारत जो ये कहता है हम एक इतने ज़बरदस्त मुल्क हैं, हम डिजिटल पे आ रहे हैं, हम विश्व गुरु बने, वहां पर एक गांव के गांव गंवटी औरत हिंदुस्तान में पचास दिन से रह रही है, लेकिन इनको पता नहीं चलता कि पाकिस्तान की एक औरत सीमा एक हज़ार एक परसेंट अगर आप वहाँ पर खुदाई करेंगे, जाकर मालूम करेंगे तो seema haider आपको जासूस नजर आएगी।
सीमा का जासूस है।
और क्योंकि भारत में मुद्दे ही मुद्दे रहते हैं, तो यहाँ मुद्दे भड़काने के लिए जिस तरह यूसीसी लेकर आ रहे हैं और यूसीसी की आड़ में एचसीसी लेकर आ रहे हैं, मैंने इसका नाम एचसीसी रखा है, हिंदुत्व सिविल कोड, तो ये दिखा रहे हैं कि देखो पाकिस्तान में जो लड़कियां हैं वो भी भारत आकर धर्म परिवर्तन कर रही हैं। तो ये मुझे सारी चाल लग रही है, ये कहीं ना कहीं इनका पिट्ठू है। और मुद्दों से भटकाने के लिए तमाम मीडिया जो है वो seema haider, seema haider, seema haider पे लगा दिया। सवाल ये भी उठता है जाहिद, अगर ये सीमा जो है, ये सीमा शर्मा होती और लड़का हिंदुस्तान का जो है सचिन ना होके कोई मुस्लिम होता, अहमदीन, फखरुद्दीन, मोहम्मदीन होता, तो क्या हिंदुस्तान की जो सरकार है, हिंदुस्तान के जो भक्त हैं, वो तब भी ऐसे तालियां बजा रहे होते? नहीं, पूरे खानदान को उठा के इन्होंने जेलों में डाल दिया होता। पूरे हिंदुस्तान के जितने भी वो अगर मुसलमान अहमदीन, मोहम्मदीन, फजरुद्दीन नाम का लड़का उस लड़की को पाकिस्तान से लेकर आया होता तो हिंदुस्तान में उस खानदान को पूरा नस्तो नाबूद कर देते। बाबा का बुलडोजर तो मामा का बुलडोजर तो चाचा का बुलडोजर सब उस पर चला दिया गया होता।
आपको गर्व नहीं हो रहा है सचिन पे? गर्व नहीं हो रहा है?
मतलब किस बात पे?
लोग तो गर्व कर रहे हैं ना कि पाकिस्तान की लड़की लिया आया।
नहीं नहीं किस, हाँ तो इन भक्तों की ना, मैंने कहा ना गुफाओं की नाजायज औलाद है तो गर्व करेंगे। आप एक बात बताइए, seema haider किसी की पत्नी थी और कह रही मुझे सचिन से मोहब्बत हो गई। कैसी मोहब्बत है तेरी? मौसमों की तरह बदलती रहती है, गर्मी की अलग, सर्दी की अलग, बरसात की अलग। उससे पहले भी तूने गुलाम हैदर से मोहब्बत करी थी, तब भी तू घर से भाग गई थी। ये घर से भाग गई थी, घर से भागने के बाद क्योंकि बलोच है और बलोचों की जो लड़ाई है पाकिस्तानियों से रहती है, सीमा बलोच है, इसको जबरदस्ती हैदर बनाया जा रहा है। जब ये गुलाम बलोच के साथ भाग गई थी तो इस पर कंपनसेशन लगा था, इसको मुआवजा देना पड़ा था। और इसका पति इतना कर्जे में आ गया था कि वो दुबई कमाने गया था और उसने इसको, मतलब ये स्टोरी वहां पर पूरी निकल कर आ रही है। गुलाम, इसका जो हस्बैंड है गुलाम बलोच, उसने इसको पैसे भेजे कि मकान खरीद ले, उससे इसने मकान खरीदा, जिसको बेच के अभी सचिन नामी आशना के साथ यहाँ पर हिंदुस्तान भाग कर आ गई। तो इससे तो गरिमा हमारी खराब हुई। आप एक बात बताइए, तुझे मुल्क से मोहब्बत नहीं, तुझे बच्चों से मोहब्बत नहीं, तुझे पति से मोहब्बत नहीं, तू सचिन से मोहब्बत कर लेगी? जो अपने पति की नहीं हुई, जो अपने मुल्क की नहीं हुई, जो अपनी मोहब्बत की नहीं हुई, जो अपने बच्चों की नहीं हुई, जो अपने मैके की, अपने ददियाल की, अपने पड़ोस की नहीं हुई, वो भारत में सचिन की हो जाएगी? नहीं हो सकती।
नहीं होगी।
नहीं, वो तो अपने साथ चार दामाद लेकर आई है। वक्त जो खुश हो रहे हैं कि हमने घर वापसी कर लिया। अरे बावलो, तुमने तो चार दामाद से, अब जब उसके बच्चे बड़े होंगे तो दामाद भी तो बनेंगे ना तुम्हारे, तुम्हारी बेटियां उसके संग आएंगी। तो ये जो छोटी छोटी बातों पर ये इशू बनाते हैं, तुम्हें तो ये खुश होना चाहिए कि पाकिस्तान के चार दामाद तुम्हें फ्री में मिले हैं। एक सीमा के साथ चार दामाद भी तो आए ना, जिनपर तुम्हारी बेटियां जाएंगी। तो बच्चे बड़ों की शादियां नहीं करेंगे कि चार दामाद नहीं मिलेंगे भारत को? तो भक्तों को चार दामाद भी मिले हैं। भक्तों को ये भी बताना चाहिए कि सीमा हैदर तेरा शुक्रिया, हमें मुल्लों द्वारा चार दामाद भी दिए हैं पाकिस्तान ने। ए ए नहीं,
क्या लग रहा है कि सीमा को पाकिस्तान भेज देना चाहिए?
देखिए, इसको तो पाकिस्तान उठाने के, उठा के फेंके ना फेंको, पहले इसको तो जेल में डाल के पहले इस पर कार्रवाई होनी चाहिए। इससे पूछना चाहिए कि आखिर ये हक है कौन, ये जासूस है, ये गद्दार है, ये कौन है? ये कहती है कि गुलाम बलोच मुझसे मोहब्बत नहीं करता, तुझसे मोहब्बत नहीं करता। सत्ताईस साल की उम्र में तूने चार बच्चे पैदा कर दिए, जबकि तेरा पति चार साल से सऊदी अरब में तेरे लिए कमा रहा है, फिर भी तुझे मोहब्बत। मैं तो समझ नहीं पा रही कि जब मोहब्बत नहीं होती तो फिर बच्चे कैसे पैदा हो जाते। जब तुझसे मोहब्बत नहीं थी तूने बच्चे कैसे पैदा कर लिए? अब तू यही खेल यहाँ पे खेल रही है कि सचिन मेरी मोहब्बत था, सचिन मुझसे प्यार करता था, चार पांच बच्चे तूने यहाँ पैदा कर देने हैं, है ना? तो तूने तो पूरी बच्चे बनाने की एटीएम मशीन बन जाना है तूने, फिर यहाँ से किसी और के साथ तूने भाग जाना है कि यहाँ पे भी मुझे मोहब्बत नहीं मिली। तो ये कहीं ना कहीं बहुत बड़ा, हाँ, ये जनसंख्या बढ़ा रही, जो मोदी जी कहना जनसंख्या कंट्रोल करो, तो कंट्रोल क्या करो मोदी जी? तुम तो बराबर देश से उठा उठा के लेकर आ रहे हो बच्चा पैदा करने की मशीन। चार बच्चे लेकर आइए, चार पांच यहाँ पैदा करेगी वो, तो ग्यारह बारह तो उसके वैसे हो जाने हैं। देखिए, अव्वल बात तो आ, मुसलमानों में इतने अक्ल शऊर होती है कि तेरी इज्जत मेरी इज्जत को सबकी इज्जत माना जाता है। मुसलमान बहुत कम ही, मतलब वो जो इस्लाम पे नहीं होता होगा वही तेरी मेरी बीवी को भगा के लेकर आता होगा। ये ज़रबी, ये बेशर्मी कहाँ से लाते हैं इतनी बेशर्मी भक्त? ये बेशर्मी भी इनमें ही हो सकती है। सचिन कितना जलील है कि उसको पता था कि सीमा बलोच एक शौहर रखती है, चार बच्चे रखती है, दूसरे मुल्क की है, तुझे क्या हिंदुस्तान में कोई नहीं मिल रही थी? यानी इससे पता चलता है कि सचिन कितना हैंडीकैप था, कितना लाचार था, कितना नपुंसक था कि उसको यहाँ पे कोई लड़की नहीं दे रहा था, पड़ोसी देश से औरत भगा के लाया, वो शादीशुदा भगा के लेकर आया। तो मुसलमान तो अव्वल बात होता ही नहीं, अगर होता तो अब तक वो जेल की जीनत बना दिया जाता। देखिए, यहाँ पर जांच एजेंसियों को, चाहे वो सीबीआई हो चाहे ईडी हो, जहां मोदी जी आप इनका गलत इस्तेमाल करते हैं, अपनी बुलबुल जितनी आपके पास ईडी, सीडी, टीडी, पीडी है, इन सबको यहाँ लगा के मालूम करिए आया सीमा बलोच है कौन, या आया मुसलमान भी है या पाकिस्तान की कोई हिंदू लड़की है, ये पाकिस्तान की है भी या पाकिस्तान में भी आपने मुखबिरी करने भेजा था और वहाँ से आनन फानन ला के आपने एक तीर से बहुत सारे शिकार कर दिए। क्या पता पाकिस्तान में इनकी एजेंट हो ये और वहाँ से वापस लेकर आए, उसको मुसलमान बना के लिए आए। और दूसरी बात, ये जो आप ये कह रहे हैं कि सचिन के साथ भागी और जय श्री राम के नारे लगा रहे हैं, इस तरह कर रहे हैं, तो आप धर्म को इस तरह बदनाम नहीं कर सकते, आप धर्म को इस तरह बर्बाद नहीं कर सकते।
Allah Hu टीवी की वीडियोस देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन पर क्लिक करें ताकि आप हमारी आने वाली हर नई वीडियो से बाखबर रह सकें। Allah Hu टीवी पाकिस्तानियों का अवामी चैनल है। हम सिर्फ अपनी नहीं सुनाते, आपकी भी सुनते हैं। किसी भी खबर पर तबसरा करने के लिए हमारे व्हाट्सएप नंबर पर अपना पैगाम भेजें।